रायपुर से भिलाई मार्ग के बीच एक बड़ी दुर्घटना सामने आई है, जिसमें एक शख्स की मौत हो गई है। कि तभी पीछे से एक और गाड़ी आ रही थी, उसने उसके सिर को कुचलते हुए, रौंदते हुए उसके शरीर से अपनी गाड़ी दौड़ा दी।
गया था मेरा भाई।
किस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था?
मेरी बहन बता रही थी कार से पीछे से मारा। तो उसी इलाज के लिए हम लोग गए थे। उस इलाज के दौरान हम लोग वापसी के दौरान में जब आ रहे थे तो मैं गाड़ी के थोड़ा आगे हो गया, Kumhari के जो साईं मंदिर है उसके आगे में हुआ एक्सीडेंट।
रायपुर से भिलाई मार्ग के बीच एक बड़ी दुर्घटना सामने आई है, जिसमें एक शख्स की मौत हो गई है। दुर्घटना इस कदर थी कि पहले कार की वजह से जिस बाइक सवार को मारा गया, मारने के बाद जो बाइक सवार था वो चित होकर के वहाँ पर गिरा हुआ था कि तभी पीछे से एक और गाड़ी आ रही थी, उसने उसके सिर को कुचलते हुए, रौंदते हुए उसके शरीर से अपनी गाड़ी दौड़ा दी। और ये वाक़या हुआ है Kumhari के पास, जहाँ पर Rahul प्रसाद नाम के शख्स, जो सुपेला लक्ष्मी मार्केट के निवासी थे, अपने नाना का इलाज करवाने के लिए वो रायपुर एम्स गए हुए थे अपने परिवारजनों के साथ। रायपुर से वो वापस आ रहे थे। वापस आते आते अचानक Kumhari के पास ये सारा हादसा हुआ। इस मामले पर Rahul के भाई हैं, उन्होंने हमसे बात की। उन्होंने बताया कि नाना के इलाज के लिए वो लोग गए हुए थे परिवार के साथ और Rahul के जाने का मन नहीं था, ऐसा उसके परिवार वाले बता रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी वो गया हुआ था। वहाँ पर वहाँ से आते हुए Rahul का जो भाई है वो आगे निकल गया था, उसने वो सारी चीज़ नहीं देखी, लेकिन पीछे जो Rahul के साथ उसकी बहन बैठी हुई थी उसने देखा है कि पीछे से एक कार आई, कार ने पहले ठोकर मारा, ठोकर मारने के बाद जब गाड़ी से Rahul गिर गया उसके बाद उसके सिर को किसी और गाड़ी की ज़रिए कुचल दिया गया। तो ये सारी स्थिति दोपहर के साढ़े तीन बजे के आसपास की बताई जा रही है। बॉडी को इस वक्त हम लोग लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में हैं और बॉडी को लाया गया है मर्चुरी के मर्चुरी में, और साथ ही साथ जो फैमिली वाले हैं, फैमिली वाले भी अस्पताल के बाहर हैं, रो रहे हैं, बिलख रहे हैं। वो तमाम चीज़ों का जिक्र कर रहे हैं जो एट द एट मोमेंट पे, लास्ट टाइम पे जब उनसे Rahul से बातचीत हुई थी।
Rahul के भाई ने जो कुछ बताया है वो हम आपको इस वीडियो के ज़रिए दिखाते हैं।
एम्स हॉस्पिटल गए थे। मेरे नाना का डेढ़ महीने से हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था बीच बीच में ऐसा जाना आना चल रहा था। तो उसी इलाज के लिए हम लोग गए थे। उस इलाज के दौरान हम लोग वापसी के दौरान में जब आ रहे थे तो मैं गाड़ी के थोड़ा आगे हो गया, Kumhari के जो साई मंदिर है उसके आगे में हुआ एक्सीडेंट। बाद में दूसरे नंबर से कॉल आया, उसके पहले ही मैं रुक गया कि इन लोग पीछे क्यों नहीं आ रहे करके। तो रुका हूँ, उसके जस्ट तीन मिस कॉल आया तो तीन मिस कॉल के बाद मैं पीछे फिर बात किया, उसके बाद वापस आया, वापस आने के बाद देख रहा हूँ तो ख़त्म हो गया था मेरा भाई।
किस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था?
मेरी बहन बता रही थी कार से पीछे से मारा।
क्या नाम था आपके भाई का?
Rahul प्रसाद नाम था। चोट तो लगा है मेरी मम्मी और मेरी बहन थी जो मेरी मौसी की लड़की है, उसको भी लगा है, वो अभी हॉस्पिटल में है। अभी पता नहीं वो कैसी है क्या।
आप लोग भी, आप भी बाइक चला रहे थे उनके आगे आगे?
हाँ मैं आगे था।
उनकी कौन सी बाइक थी?
उनकी पैसन प्लस थी, पैसन प्लस थी, हाँ प्लस थी।
पसंद क्या उम्र रही होगी उनकी?
उनकी उम्र थी अट्ठारह उन्नीस थी।
ट्रैफिक पुलिस की सड़क सुरक्षा माह के बीच लगातार एक्सीडेंट की घटनाएँ जो बढ़ी हैं वो काफ़ी चिंताजनक है। आपको बता दें कि पिछले कई महीनों से हम लगातार ये कवरेज कर रहे हैं कि कहीं बाइक से एक्सीडेंट, कहीं बाइक तेज़ चलाने की वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कहीं हेलमेट ना पहनने की वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और ऐसा ही एक मामला Kumhari में भी देखा गया जिसमें Rahul प्रसाद की मौत हो गई है। मौत के बाद पूरा परिवार, जिसका अमला वहां पर लाल बहादुर शास्त्री के ठीक सामने खड़ा हुआ है और मर्चुरी के ठीक सामने हम लोग हैं। अभी डेड बॉडी लाई गई थी, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं अस्पताल की। और एक मत एक ये है कि लगातार यातायात पुलिस इस मामले को लेकर के ऐसे इन सारे मामले को, इन सारे आंकड़ों को लेकर के लगातार जांच करती है कि आने वाले समय में चीज़ों को और सुधारा जा सके। लेकिन जिस तरह से कार चलाने वाले लोग हैं, एक हड़बड़ी रहती है उनको, मारने के बाद वो भाग जाते हैं। हिट एंड रन एक बड़ा मामला, एक बड़ा कानून आया था, उसके बाद से बहुत बवाल हुआ था। उस बवाल के बाद भी काफ़ी सारी काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं चिंतनीय बन गई थी। उसको भी रोकने के लिए कई सारे प्रदर्शन होने लगे। लेकिन हिट एंड रन का मामला जो है इसी तरह से, जिस तरह से ऐसा था कि मारने के बाद अगर शख्स भाग जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। बिल्कुल जैसा आज दोपहर के तीन बजे Kumhari के ग्रीन वैली के ठीक सामने जो हादसा हुआ है वो भी एक हिट एंड रन केस के मामले से जुड़ता है, क्योंकि जिस कार सवार, क्योंकि Rahul के पीछे जो बहन बैठी थी उसने देखा है कि एक कार द्वारा उस गाड़ी को ठोकर मारी गई है और Rahul प्रसाद की मौत हो गई है। तो ये सारी चीज़ें इन सा, इन सारे नियमों के आधार पे आती हैं। साथ ही साथ जो लगातार जांच कर रही है यातायात पुलिस, इसमें बहुत सारी चीज़ें निकल के आती हैं। इससे पहले भी छावनी में भी एक ऐसा मामला आया था जिसमें दो भाई बहन थे, वो अपने घर की ओर जा रहे थे कि तभी अचानक से पीछे से एक कार आती है, कार रौंदते हुए आगे बढ़ जाती है। उसके बाद कार का कोई नामो निशान नहीं मिलता। कैमरे खंगाले जाते हैं। कैमरे को अगर जिक्र करूँ तो इस मामले में भी कैमरे खंगालने से हो सकता है कि जिस कार सवार व्यक्ति ने Rahul प्रसाद की मौत का जो जिम्मेदार है, जिसने बाइक को ठोकर मारी है, उसका पता चल सकता है उसके नंबर के ज़रिए। क्योंकि ये मामला अगर आप भिलाई से रायपुर जाएंगे तो साई मंदिर के ठीक आगे जो जो खारून वैली है वहाँ पर यह हादसा हुआ है। तो वापस आते वक्त एम्स से वो लोग वापस आ रहे थे और वापस आते वक्त ये मामला हुआ। तो आगे जो सीसीटीवी जो फुटेज है अगर खंगालने पर शायद आरोपी तक पहुंचा जा सकता है। इस मामले को लेकर के और क्या अपडेट मिलते रहेगा हम आपको लगातार दिखाते रहेंगे। शुक्रिया।